Welcome to Unacademy. दोस्तों, आज आज की जो हमारी कक्षा होगी उसमें हम मौलिक अधिकारों के ऊपर बहुत ही विस्तृत तौर पे चर्चा करेंगे। और चूंकि एक बार मार्कर से हम समझाते हैं, और चूंकि जो एफआर हैं, जो मौलिक अधिकार हैं, वो हमारे संविधान का बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है, उस पे हम बहुत ही धीरे धीरे चीजों को समझते हुए चर्चा करेंगे ताकि आपकी जो कंसेप्चुअल क्लियरिटी है वो हो जाए इस टॉपिक के ऊपर। और दोस्तों, ये ये टॉपिक लगातार पीटी और मेंस में लगातार पूछा जाता है। एक एक आर्टिकल के ऊपर हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से चर्चा करेंगे और फिर भी अगर आप लोगों को डाउट रहेगा तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आज Unacademy सिविल सर्विसेज के क्षेत्र में इंडिया का सबसे बड़ा लर्निंग प्लेटफॉर्म बन चुका है। यदि आप Unacademy का Subscription लेते हैं तो आपको क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे? दोस्तों, आपको मिलेंगी डेली लाइव क्लासेस, जिसके माध्यम से आप अपने एडुकेटर के साथ चैट कर सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं, अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं और आंसर पोल की सुविधा भी आपको यहाँ पे मिलती है। इसके अलावा आपको स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलेंगे, यानी कि UPSC के पीटी और मेंस के सिलेबस के हिसाब से Unacademy ने अपने पूरे सिलेबस को डिजाइन किया है। आपको मिलेंगी लाइव टेस्ट एंड क्विजेस, जिसके माध्यम से आप अपनी कमियों को परख सकते हैं। दोस्तों, Unacademy Combat का आयोजन हो रहा है चौदह फरवरी को, उसके बाद अट्ठाईस फरवरी को, तो आप बढ़ चढ़ के उसमें भागीदारी लीजिए और एनरोल कराने से पहले Lalita YT Lalita YT code का यूज करें दोस्तों। और इसके अलावा आपको मिलती है अनलिमिटेड एक्सेस। इसका क्या मतलब है? यदि एक बार आपने Unacademy का Subscription ले लिया, उसके बाद आप मेरे साथ Unacademy के हर एडुकेटर की क्लासेस तक एक्सेस पा सकेंगे, उन सब की क्लासेस सुन सकेंगे, रिकॉर्डेड वीडियो देख सकेंगे, लाइव देख सकेंगे। तो यदि आपने एक बार Unacademy में Subscription ले लिया संबंधित कोर्स में, तो सबको आप सब तक आपका एक्सेस हो जाएगा। इसलिए जब भी भी आप कोई Subscription ले तो ललिता वाईटी कोड का यूज करें। आपको Unacademy पे देश के सबसे बड़े एडुकेटर पढ़ाते हैं। साथ ही दोस्तों, मैं ललिता, मुझे UPSC के साथ ही एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर सात वर्ष तक पढ़ाने का अनुभव है। जहां तक सिविल सेवाओं के क्षेत्र में मेरे अनुभव की बात की जाए तो मुझे UPSC के साथ ही अलग अलग स्टेट सिविल सर्विसेज के बारह मेंस देने का अनुभव है। मुझे इंटरव्यू का भी अनुभव है। मैंने अपना एमए पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल रिलेशंस में किया है। इसके अलावा मैंने अपना यूजीसी नेट भी पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल रिलेशंस में ही किया है। जहां तक बात की जाए सिविल सेवाओं चाहे वो UPSC हो या अलग अलग स्टेट सिविल सर्विसेज के जो वैकल्पिक विषय हैं वो मेरा इतिहास रहा है। दोस्तों, आप मुझे मेरे Telegram channel Unacademy underscore Lalita underscore Kumari पे फॉलो कर सकते हैं। मेरी क्लासेस की जो भी पीडीएफ है आपको वहां पे मिल जाएगी। इसके अलावा आपको कोई डाउट है, आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप वहां जाके पूछ सकते हैं मुझे। Unacademy ने कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से अपने पूरे सिलेबस को डिजाइन किया है। इसमें आपको क्या क्या मिलता है? आपको polity, governance and IR, geography, science and tech, NCERT summary, history, optional courses, environment and ecology, art and culture, current affair, Indian economy, practice and strategy and answer writing courses, यानी पूरे सिलेबस को आप Unacademy के प्लेटफॉर्म पे कवर कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों दो तरीके के सब्सक्रिप्शन होते हैं, मैं फटाफट आप लोगों को बता देती हूँ। प्लस सब्सक्रिप्शन और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। सबसे पहले हम प्लस सब्सक्रिप्शन की बात करें तो दोस्तों आप छः महीने से लेके और तीन साल तक का प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और यदि आप दोस्तों ललिता वाई टी कोड का यूज करते हैं तो आपको आपकी फीस में टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और दोस्तों याद रखिएगा ये टेन परसेंट डिस्काउंट मात्र जो है फरवरी महीने के लिए है, मार्च में ये डिस्काउंट कम होने वाला है, तो जल्द से जल्द आप सब्सक्रिप्शन लें, फीस बढ़ने वाली है। उदाहरण के तौर पे यदि आप दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं दोस्तों आपको बहत्तर हजार रुपये देने होंगे, लेकिन यदि आप ललिता वाई टी कोड का यूज करेंगे तो आपको मात्र चौंसठ हजार आठ सौ रुपये पे करने होंगे। इसके अलावा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन दोस्तों आप ले सकते हैं। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के क्या फायदे हैं? आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेंगी, daily question answer writing practice होगी, आपकी पूरी स्टडी प्लान की जाएगी, यानी कि आपकी जो सिविल सर्विसेज की जर्नी में एक मार्गदर्शक हमेशा आपका मार्गदर्शन करेगा, साथ आपकी पूरी जर्नी में आपका सहयोग करेगा। तो यदि दोस्तों आप मेरे मार्गदर्शन में अपनी सिविल सर्विसेज की तैयारी को आसान बना बनाना चाहते हैं, मंजिल तक पहुंचना चाहते हैं, तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लें और ललिता वाई टी कोड का यूज करें। यहाँ पे भी यदि आप ललिता वाई टी कोड का यूज करते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा दोस्तों। और जो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है ये आप एक साल से लेके तीन साल तक ले सकते हैं और यदि आप ललिता वाई टी कोड का यूज करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। Unacademy Combat का आयोजन होने जा रहा है दोस्तों चौदह फरवरी और अट्ठाईस फरवरी को, जैसा कि मैंने पहले बताया। एनरोल कीजिए, ज्यादा से ज्यादा भागीदारी कीजिए और एनरोल करने से पहले ललिता वाई टी कोड का यूज करें। आपको जो एक से टेंथ तक रैंक आएगी उनको एक मंथ का UPSC CSE GS plus subscription मिलेगा, तो आप ज्यादा से ज्यादा इस कॉम्बैट में भागीदारी करें। Unacademy पे बहुत सारे बैचेस लॉन्च होने जा रहे हैं। Complete one year batch course for UPSC CSE 2020 ये 12 फरवरी से स्टार्ट होने जा रहा है। कंप्लीट टू ईयर बैच ये भी 12 फरवरी से स्टार्ट होने जा रहा है और एनसीईआरटी बैचेस ये 12 फरवरी से लॉन्च होने जा रहे हैं।
Unacademy ऑप्शनल के साथ आइकॉनिक जीएस और ऑप्शनल के साथ प्लस जीएस, ये दोनों प्रोग्राम लेके आया है, जहां पे आप एक साल से लेके तीन साल तक का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे आपको ऑफर भी है और यहाँ पे आप ईएमआई की भी आपको सुविधा दी गई है। और दोस्तों यदि आप ललिता वाईटी कोड का यूज करते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। देखिए आज का जो हमारा टॉपिक होगा, जैसे मैंने कक्षा की शुरुआत में बताया, मौलिक अधिकार। जैसे ही हम अधिकार शब्द सुनते हैं तो हमारे दिमाग में प्रश्न आना लाजमी है और प्रश्न आना चाहिए कि अधिकार क्या होते हैं, अधिकारों का महत्व क्या है। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए ना, उसके बाद हम जाएंगे मौलिक अधिकार क्या है, संवैधानिक अधिकार क्या है, कानूनी अधिकार क्या है, वो बाद की चर्चा है। देखिए दोस्तों, लोकतंत्र का आधार यदि हम कहें तो अधिकारों को लोकतंत्र का आधार कहा जा सकता है। कैसे? जब लोगों को अधिकार होंगे बोलने का, ठीक है, अभिव्यक्ति का, धर्म की स्वतंत्रता का, या पूरे अधिकारों को जब हम पढ़ेंगे तभी वो लोकतंत्र में एक तरीके से भागीदारी कर पाएंगे और लोकतंत्र की नींव मजबूत होगी। तो पहली बात क्या ध्यान रखनी है दोस्तों कि जो अधिकार है वो लोकतंत्र का आधार होता है। आप लोग इन बातों को लिख भी सकते हैं, कुछ कोड वर्ड में कुछ नोट्स बना सकते हैं आप लोग अपने कि ये लाइन समझ में आई। दूसरी बात, ठीक है, और अधिकार वो परिस्थितियां हैं दोस्तों जिनके अभाव में कोई भी व्यक्ति मारकर उठा लेते हैं, अपने व्यक्तित्व का विकास नहीं कर सकता। मोटे तौर पे ये परिभाषा आपको याद रखनी है। अब आते हैं हम मुद्दे पे और बीच में मैं आपको बताऊंगी कि क्या-क्या डिफरेंसेस हैं सब में। देखिए भारतीय संविधान का भाग तीन दोस्तों आपको ध्यान रखना है, एक एक पॉइंट को आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लगातार पीटी मेंस में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हमें कोई भी चीज छोड़ के नहीं चलनी है, हर चीज को समझ के चलना है। और आपको कहीं पे भी कोई डाउट आए तो आप लोगों को मुझे पूछना है, मेरा टेलीग्राम में बता चुकी हूं आपको, ठीक है। भाग तीन में व्यवस्था की गई है मौलिक अधिकारों की। आर्टिकल बारह से पैंतीस में बार बार बता चुकी हूं, याद रखना है आपको। आर्टिकल बारह से पैंतीस में व्यवस्था की गई है मौलिक अधिकारों की। इस संबंध में संविधान निर्माता अमेरिकी संविधान से प्रभावित रहे। जब हम भारतीय संविधान का स्रोत पढ़ चुके हैं भारतीय संविधान की विशेषता वाले लेक्चर में, जिसने वो नहीं सुना है जाके सुन लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास थी वो। वहां पे हम बता चुके हैं कि जो मौलिक अधिकारों की अवधारणा है हमने कहाँ से ली है, अमेरिका के संविधान से ली है। फिर संविधान के भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी जाती है, जिसमें न्यायोचित मूल अधिकारों का उल्लेख है। तो मैग्ना कार्टा शब्द आप बार-बार सुनते होंगे, आप लोगों को ध्यान रखना है कि बारह सौ पंद्रह में, यहां लिख देती हूं, बारह सौ पंद्रह में जो इंग्लैंड के सम्राट थे उन्होंने पहली बार नागरिकों को कुछ अधिकार प्रदान किए गए थे और जिस प्रपत्र में वो अधिकार लिखे गए थे उसे मैग्ना कार्टा बोला जाता है, ठीक है। तो इस घटना को बेसिकली मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी जाती है। तो जिस घटना की शुरुआत होती है, हम कई बार क्या होता है ना उसी से लिंक अप कर देते हैं, तो भारत का मैग्ना कार्टा भाग तीन को कहा जाता है। ये पीसीएस में आप लोगों से डायरेक्ट भी पूछ सकता है कि भारत का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है, भाग तीन, भाग चार, भाग पांच, भाग छह। तो फिर वहां पे आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। मैग्ना कार्टा समझ में आया। उसके बाद संविधान द्वारा बिना किसी भेदभाव के हर व्यक्ति के लिए मूल अधिकारों के संबंध में गारंटी दी गई है। ये गारंटी का क्या मतलब है? दुकान पे जाते हो घड़ी खरीदने के लिए या कुछ भी खरीदने के लिए और आपको गारंटी मिलती है, तो एक कॉन्फिडेंस रहता है ना मन में कि अगर कुछ खराबी हुई तो हम जो है इसको एक्सचेंज करवा सकते हैं या फिर इसको दुकानदार ही ठीक करके देगा। तो गारंटी शब्द जो है ये बहुत ही राहत की सांस दिलाता है किसको, भारत के नागरिकों को। इसका क्या मतलब है दोस्तों कि यदि आ, हमारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होगा, यदि सरकार किसी भी सूरत में हमारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करेगी तो हम कहाँ जा सकते हैं? बार बार बता चुकी हूँ, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, कोर्ट जा सकते हैं और डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं यदि हमारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है तो। हमें गारंटी दी गई है संविधान के द्वारा मौलिक अधिकारों के संदर्भ में, ठीक है। मूल अधिकारों का जो तात्पर्य है वो क्या है? राजनीतिक लोकतंत्र के आदर्शों की उन्नति से है। राजनीतिक लोकतंत्र के आदर्शों की उन्नति कैसे होगी दोस्तों? जब मौलिक अधिकार प्रदान किया जाएगा किसको? नागरिकों को, तो नागरिक अपने व्यक्तित्व का विकास भी करेंगे, साथ ही जो लोकतांत्रिक ढांचा है उसका विकास भी स्वाभाविक तौर पे होगा। यदि लोगों को अधिकार मिले हैं, लोग यदि अपने जो व्यक्तित्व का विकास कर रहे हैं, तो राजनीतिक जो लोकतंत्र है, मौलिक अधिकारों की अवधारणा बेसिकली राजनीतिक लोकतंत्र से जुड़ी हुई है। और पिछली क्लासेस में या डीपीएसपी में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि किस तरीके से जो डीपीएसपी है उनकी अवधारणा कहाँ से जुड़ी है। डीपीएसपी की अवधारणा कहाँ से जुड़ी है? सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की अवधारणा से जो है डीपीएसपी अटैच है, ठीक है। देश अधिकार जो है देश में व्यवस्था बनाए रखने और राज्य को के कठोर नियमों के खिलाफ नागरिकों की आजादी से सुरक्षा करते हैं। यानी कि अधिकार जो क्या करेंगे, व्यवस्था बनाए रखेंगे, ठीक, और साथ ही राज्य ये के अधिकारों का उल्लंघन करता है या कोई भी ऐसी कठोर व्यवस्था कर देता है जिससे नागरिकों के अधिकारों का उल्लंघन होता है, तो क्या मौलिक अधिकार ऐसा जो दायरा है या ऐसा अधिकार है शासन से छीनते हैं, समझ रहे हो मेरी बात को? यानी शासन व्यवस्था यदि चाहे तो नागरिकों के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन नहीं कर सकती है। वो कठोर नियम, ऐसे कठोर नियम नहीं बना सकती है जिससे नागरिकों के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो। इतनी सी बात में समझ में आई। यानी हमें गारंटी है, जो सरकार की जो तानाशाही प्रवृत्ति है उसको रोकते हैं मौलिक अधिकार, और किस तरीके से राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना मौलिक अधिकार करते हैं, ये हमने समझा यहाँ तक। ठीक है, देखिए ये विधानमंडल के कानून के क्रियान्वयन पर तानाशाही को मर्यादित करते हैं। मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूं दोस्तों, समझ में आ रहा है, मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूं कि यदि संसद चाहे या विधानमंडल, विधानमंडल राज्यों के विधानमंडल से नहीं, यहाँ बेसिकली संसद से मतलब है कि यदि संसद चाहे तो कोई ऐसा कानून नहीं बना सकती जो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करे। ठीक है, अब वो एक अलग एंगल आएगा, कई लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि मूल ढांचे की कक्षा में मैम ने कुछ और बातें बताई थी, तो मूल ढांचे वाला एंगल अलग है दोस्तों, और जिसने मूल ढांचे की कक्षा नहीं देखी है वो एक बार देख लें, उनको कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी मूल ढांचे के ऊपर। ठीक, तो तानाशाही को कम करेंगे कि नहीं करेंगे मौलिक अधिकार? भाई हमें गारंटी दी गई है किसी चीज की, हमें गारंटी है कि हमारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन नहीं होगा, आप किसी सूरत में नहीं कर सकते। न्यायपालिका में हम न्यायालय में जा सकते हैं यदि हमारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होगा तो। इतनी बात समझ में आई आपको। उसके बाद देखिए थर्ड लाइन फटाफट कि मूल अधिकारों को यह नाम इसलिए दिया गया क्योंकि उन्हें संविधान गारंटी एवं सुरक्षा देता है। एक बात बताइए, अब आपसे कोई ये पूछ लेगा कि भाई अधिकार जो दिए गए हैं आर्टिकल 12 से लेके 35 तक या संविधान के भाग 3 में, उनको मूल अधिकार क्यों कहा गया है? ठीक, तो उसका यदि हम प्रत्युत्तर देना चाहें तो क्या होगा भाई, उसको मूल इसलिए कहा गया है क्योंकि उनकी गारंटी दी गई है संविधान में, स्पेशली लिखा गया है। मैं इसको इरेज कर लेती हूँ, ज्यादा होच-पोच हो गया है। गारंटी पे ध्यान दीजिए कि उनको गारंटी दी गई है, उनको सुरक्षा दी गई है, इसलिए वो मूल अधिकार हैं। ठीक, और जो राष्ट्र के कानून का मूल सिद्धांत है, इसका क्या मतलब है दोस्तों? राष्ट्र के कानून का मूल सिद्धांत का क्या अर्थ है कि जब राष्ट्र कोई कानून बनाएगा तो ये ध्यान रखेगा कि मौलिक अधिकारों का उल्लंघन ना हो किसी भी सूरत में। ठीक है, यानी राष्ट्र का जो कानून का मूलभूत सिद्धांत है मूल अधिकार, और ये मूल इसलिए भी है क्योंकि ये व्यक्तित्व के, पहली लाइन याद कीजिए कि व्यक्तित्व के विकास का आधार है, क्योंकि ये व्यक्ति के जो चहुमुखी विकास है, चाहे वो भौतिक विकास है, चाहे वो बौद्धिक विकास है, चाहे वो नैतिक विकास है और चाहे वो आध्यात्मिक विकास है, उस उन सब के लिए जो मौलिक अधिकार है दोस्तों वो आवश्यक हैं। ठीक, इतनी बात आपको ध्यान रखनी है। भाग तीन बारह से पैंतीस एक बार फिर से रिवाइज करवाऊंगी जब हम कक्षा का अंत करेंगे। मेरे पैटर्न को आप जानते हैं। आप लोगों के दिमाग में मुद्दों को एकदम बैठाना मेरा उद्देश्य है कि आप लोगों को फिर छोटी छोटी बातों को लेके कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। और वो कब नहीं होगा, जब आप मेरी क्लास को सुनेंगे, मेरे टेलीग्राम से जाके इस पूरी जो फाइल है इसको अपलोड करके उसको रिवाइज करेंगे दो बार तीन बार, तो इससे क्या होगा, मुद्दों पे जो आपकी समझ है वो बनती जाएगी। और दोस्तों हमको बस पढ़ने के लिए नहीं पढ़ना है, हमको हर एक मुद्दे पे अपनी समझ विकसित करनी है, और वो कैसे होगा वो आप देखते रहिए, आप जुड़े रहिए। बस इतना समझ में आया आप लोगों को, क्लियर है ये यहाँ तक? अब देखिए यहाँ पे ये पूछ देता है, जैसे वर्तमान में भारत में छह मूल अधिकार हैं दोस्तों, छह मूल अधिकार हैं। तो कई बच्चों को जब नहीं पता होता है या वो याद नहीं करते तो पूछ देता है, लाइन दे देगा पीटी में कि जो है संविधान के मूल स्वरूप में छह मौलिक अधिकारों को प्रदान किया गया, सही है कि गलत है? तो गलत हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि जो मूल संविधान था उसमें सात मौलिक अधिकारों को प्रदान किया गया था, बाकी छह सेम है, जिसमें हम समता का अधिकार, स्वतंत्रता, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार जो आर्टिकल 29 और 30 में है, और संपत्ति का अधिकार को क्या कर दिया गया, संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है। और सातवां है संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32 में, यानी कि इस छठवें अधिकार को, संपत्ति के अधिकार को यदि हम निकाल दें तो वर्तमान में छह मौलिक अधिकारों की व्यवस्था है, ठीक है। और मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे। बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है, बिल्कुल याद रहेगी आप लोगों को। अब संपत्ति के बाद, संपत्ति का अधिकार वर्तमान में मूल अधिकार नहीं है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। संविधान संशोधन चवालीसवां, मैंने कल की ही कक्षा में जितने भी बहुत इंपॉर्टेंट संविधान संशोधन अब तक हुए हैं, एक से लेके 104 संविधान संशोधन हुए हैं, लेकिन हमें सब नहीं पढ़ने हैं, मैंने सब नहीं करवाए हैं, मैंने वही संविधान संशोधन करवाए हैं जो हमारी परीक्षा की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट संविधान संशोधन है। तो उस क्लास को जाके आप लोगों को देखना है। यहाँ पे मैं बता दूं, मैंने वहां पे भी बताया था दोस्तों कि चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा बार बार पीसीएस के एग्जाम में तो बिल्कुल फ्रिक्वेंटली पूछता है कि जो चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा क्या किया गया था, संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की सूची से बाहर निकाल दिया गया था। और ये भी पूछता है कि वर्तमान में ये कहाँ है, तो भाग बारह, भाग बारह अनुच्छेद 300 क आपको ध्यान रखना है, अनुच्छेद 300 क ध्यान रखना है। जब हम केंद्र राज्य संबंध पढ़ेंगे, वित्तीय संबंध पढ़ेंगे, वहां पे इसको अच्छे से देखेंगे।
भाग बारह में तीन सौ क के तहत संपत्ति के अधिकार को क्या बना दिया गया है? कानूनी अधिकार बना दिया गया है। इस तरह फिलहाल कितने अधिकार हैं? फटाफट आंसर आना चाहिए, अभी बताया था। इस तरह से छह मूल अधिकार ही वर्तमान में है, क्योंकि संपत्ति का अधिकार चवालीसवां संविधान संशोधन भाग बारह तीन सौ क याद रखना है हर हालत में। अब फटाफट, चूंकि यहाँ कानूनी अधिकार का जिक्र आ गया दोस्तों, एक डिवाइडेशन होता है अधिकारों के बीच में। आपने पूरी अधिकारों की क्लास कर ली, ठीक है, उसके बाद आपसे पूछ दे कोई कि भाई ये बताओ हमको मूल अधिकार क्या है, संवैधानिक या कानूनी अधिकार क्या है और बाकी के अधिकार क्या है, तो उसके ऊपर मैं आप लोगों को यहाँ पे एक, ठीक है, यानी कि जो कानूनी अधिकार क्या है और जो मौलिक अधिकार है वो क्या है, यहाँ बस छोटा सा अंतर है, इतना बड़ा कोई महाभारत नहीं है जो पूरी आपको समझनी पड़ेगी। देखो मौलिक अधिकार जब भी, भी हम बोलेंगे मौलिक अधिकार यानी कि क्या, Fundamental Rights, और यहाँ पे हम लिख देते हैं संवैधानिक या कानूनी, ठीक है, तो यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है, दिख रहा है आप लोगों को। अब मौलिक अधिकार, जैसा कि मैं बार बार बता चुकी हूं कि भाग तीन में जो अधिकार उल्लिखित हैं आर्टिकल बारह से पैंतीस तक, जिनको संविधान द्वारा गारंटी दी गई है, वो मौलिक अधिकारों की श्रेणी में आएंगे। और संवैधानिक अधिकार भाग तीन के अलावा संविधान में उल्लिखित जो अधिकार हैं, जैसे दोस्तों संपत्ति का अधिकार हमारा कहाँ चला गया, भाग तीन में नहीं है, भाग बारह में चला गया, जैसे संपत्ति का अधिकार है। इसके अलावा आप मतदान का अधिकार है, जैसे तीन सौ छब्बीस में मतदान का अधिकार दिया गया है, ठीक है, तो हमारा मतदान का अधिकार। तो इतनी बात आपको ध्यान रखनी है कि मौलिक अधिकार भाग तीन और अन्य जो संविधान के भागों में जो हमको अधिकार दिए गए हैं वो हमारे संवैधानिक अधिकार हैं, ठीक है। इतनी सी बात आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है, ये थोड़ी सी आप लोगों की समझ के लिए मैंने बताया। अब देखिए, अब हम <clears throat> पढ़ेंगे मूल अधिकारों की विशेषताएं, और मूल अधिकारों की विशेषताओं को जानना बहुत जरूरी है। जब हम उनकी विशेषताएं जान लेंगे उसके बाद हम एक एक करके एक एक अधिकार को बिल्कुल अपनी स्पीड से लेके चलेंगे, और मेरा टारगेट आपको पता है आप लोगों की समझ को बिल्कुल स्पष्ट कर देना। अब देखिए, पहला, कुछ अधिकार सिर्फ नागरिकों के लिए उपलब्ध हैं, जबकि कुछ अन्य सभी व्यक्तियों के लिए, चाहे वो नागरिक हों, विदेशी लोग हों या कानूनी व्यक्ति हों। अब यहाँ पे दो चीजें आपको ध्यान रखनी है दोस्तों, जैसे कुछ अधिकार केवल नागरिकों के लिए उपलब्ध हैं, ये क्वेश्चन UPSC में भी पूछा गया है, पीटी में, कि कौन कौन से जो अनुच्छेद हैं वो केवल नागरिकों के लिए उपलब्ध हैं मूल अधिकारों के। और पीसीएस में बीपीएससी हो या यूपीपीसीएस हो, एमपीएससी हो, हर जगह ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। और कुछ नहीं करना आपको, ये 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 बस रट लेना ये पांच चीजें, पंद्रह, और मैं इसको कैसे याद रखनी हूँ, पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उन्नीस, उन्नीस के बाद सीधा उनतीस, तीस, बस इन पांच चीजों को ध्यान रख लेना, पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस। और ये क्या है, ये जैसे जैसे आप मौलिक अधिकार पढ़ेंगे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो ये जो पांच अधिकार हैं ये सिर्फ नागरिकों को दिए गए हैं। नागरिकों का मतलब क्या है कि हम जो भारतीय हैं, भारतीय नागरिकों को मात्र जो है केवल नागरिकों को ये पांच अधिकार दिए गए हैं। बाकी जो अधिकार हैं वो विदेशियों को भी मिलते हैं और जो नागरिक को भी मिलते हैं। नागरिक को तो मिलेंगे ही भाई, विदेशी को भी मिलते हैं नागरिक के साथ साथ। और कानूनी व्यक्ति, कानूनी व्यक्ति का मतलब क्या है, जो परिषद है या कंपनियां हैं उनको कानूनी व्यक्ति बोला जाता है। तो इतना याद रहेगा आपको कि भाई नागरिकों को कौन कौन से अधिकार मिलते हैं जो केवल नागरिकों को मिलते हैं। तो पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, बिल्कुल रट लेना इसको। अब दूसरा जो विशेषता है, एक विशेषता हमने देख ली कि भाई देख ली हमने एक विशेषता। दूसरी विशेषता है कि ये असीमित नहीं है। इसका क्या मतलब है? यदि मैं कहूं कि मेरा अधिकार है, मैं म्यूजिक सुनना मेरा अधिकार है, या मैं कहूं कि बोलना मेरा अधिकार है, मैं कुछ भी जो है अभिव्यक्ति की आजादी है मुझे, आर्टिकल उन्नीस कहता है मैं कुछ भी अभिव्यक्ति कर सकती हूँ। तो ये बताइए क्या मैं ऐसी अभिव्यक्ति कर सकती हूँ जो राष्ट्र की एकता अखंडता के खिलाफ हो या जो समाज में अराजकता फैलाए? मैं ऐसी अभिव्यक्ति कर सकती हूँ कि नहीं कर सकती हूँ? तो सीधी सी बात है भाई, यदि आपको व्यवस्था को बनाए रखना है तो आप एक लिमिट में ही अधिकार दोगे ना, जिससे लोगों के व्यक्तित्व का विकास तो हो लेकिन राष्ट्र की एकता अखंडता खंडित ना हो या फिर अराजक अराजकता ना फैले, और साथ ही दूसरे लोगों के अधिकार भी सुरक्षित रहें। वो मैं एग्जाम्पल देती हूँ ना कि आप अपनी छड़ी को तब तक ही घुमा सकते हो जब तक वो किसी की नाक को ना टच करे। अब मैं अपनी छड़ी घुमाते हुए जा रही हूँ जा रही हूँ, वो चाहे किसी का सर फूट रहा है, किसी के जो है ना नाक टूट रही है, और ऐसे अधिकार हम दे सकते हैं? आप खुद अपना आइडिया लगाइए। तो यदि ये क्वेश्चन आता है कि मौलिक अधिकार असीमित हैं, मौलिक अधिकार असीमित हैं, तो एक बेहतर नागरिक के तौर पे, एक सभ्य नागरिक के तौर पे क्या आप इस बात को पचा पाएंगे कि मौलिक अधिकारों को असीमित होना चाहिए? यदि मौलिक अधिकार इस बात को समझिए, मैं यदि इस बात को डिटेल से समझा रही हूं तो आपकी कंसेप्चुअल क्लियरिटी मैं चाहती हूं। यदि मौलिक अधिकार बच्चों असीमित दे दिए जाएंगे तो क्या होगा? तो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के अधिकारों का धड़ाधड़ उल्लंघन करेगा, ठीक, और किसी भी व्यक्ति के अधिकार संरक्षित नहीं रह पाएंगे, समाज में अव्यवस्था फैल जाएगी। ऊपर लिखती हूं, समाज में क्या होगा? अराजकता, अव्यवस्था, अव्यवस्था फैल जाएगी। इसलिए सेकंड लाइन पे आइए, ये असीमित नहीं है, वाद योग्य होते हैं, राज्य उन पर युक्ति युक्त प्रतिबंध लगा सकता है। जब हम आर्टिकल 19 पढ़ेंगे उसमें हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से युक्ति युक्त प्रतिबंध है, हर उसके जो है ना एक मौलिक अधिकारों के ऊपर युक्ति युक्त प्रतिबंधों की व्यवस्था की गई है। और क्यों की गई है वो युक्ति युक्त जो प्रतिबंध है वो अधिकारों को दबाने के लिए दिया गया है, किए गए हैं, या फिर सभी लोगों के अधिकार सुरक्षित रह सकें इसलिए किए गए हैं। ठीक, आप बुद्धिमान बच्चे हो, बिल्कुल समझ गए होंगे इस पॉइंट को कि भाई असीमित नहीं दे सकते, तब तो क्या होगा, अराजकता आ जाएगी। इस तरह से जो ये व्यक्तिगत अधिकारों एवं पूरे समाज के बीच संतुलन कायम करता है। संतुलन कब कायम होगा? जब आपके अधिकार दूसरे के अधिकारों का उल्लंघन ना करें, संतुलन तब कायम होगा। आप भी अपने व्यक्तित्व का विकास कीजिए, दूसरा भी अपने व्यक्तित्व का विकास करे, और इस व्यक्तित्व का विकास करने के क्रम में जो दूसरा व्यक्ति है वो आपके अधिकारों का उल्लंघन ना करे, तभी समाज में संतुलन कायम होगा। यानी कि जो व्यक्तिगत अधिकार हैं एवं पूरे समाज के बीच संतुलन कायम करते हैं, और संतुलन व्यक्तिगत स्वतंत्रता और सामाजिक नियंत्रण के बीच होता है। ठीक है कि भाई व्यक्तिगत स्वतंत्रता है मेरी, कि मैं अभिव्यक्ति की आजादी है मुझे, व्यक्तिगत स्वतंत्रता है मेरी, लेकिन सामाजिक नियंत्रण के बीच संतुलन, यानी मेरी ऐसी अभिव्यक्ति की आजादी नहीं है कि मैं किसी धर्म या किसी जाति को गालियां देना शुरू कर दूं। ठीक है, तो सामाजिक नियंत्रण के बीच क्या है, संतुलन की अवधारणा हमारे मौलिक अधिकारों की एक मूलभूत विशेषता है। ठीक, तो ये तीन विशेषताएं अब, अब तक आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है कि कुछ अधिकार सिर्फ नागरिकों को दिए गए हैं जी। भाई मौलिक अधिकार असीमित नहीं होते हैं, आप जो है बैलेंस बना के चलते हैं व्यक्तिगत अभिव्यक्ति या व्यक्तिगत स्वतंत्रता में और सामाजिक नियंत्रण के बीच। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों। वे सभी अधिकार सरकार के एक पक्षीय निर्णय के विरुद्ध उपलब्ध हैं, हालांकि उसमें कुछ निजी व्यक्तियों के खिलाफ भी उपलब्ध हैं। इसको आप यहां से समझिए कि जो सभी सरकार के एक पक्षीय निर्णय के विरुद्ध उपलब्ध हैं, भाई सरकार एक पक्ष में यानी कि इस तरीके से कोई ऐसा कानून ना बना दे, ठीक है, कोई ऐसी विधि ना बना दे, जब तेरह पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे कि जो लोगों के मौलिक अधिकारों के ऊपर प्रतिबंध लगा दे, अनावश्यक प्रतिबंध लगा दे, आवश्यक प्रतिबंध तो लगे हुए हैं, ठीक है, अनावश्यक प्रतिबंध लगा दे, तो उसके विरुद्ध हमें क्या देते हैं, गारंटी देते हैं। हम डायरेक्ट कहाँ जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है। हालांकि उनमें कुछ निजी व्यक्तियों के भी खिलाफ है, यानी कि निजी व्यक्ति भी कोई ऐसा आ, काम नहीं कर सकते जिससे दूसरे व्यक्तियों के अधिकारों का उल्लंघन हो। इतनी बात समझ में आई। अब देखिए कुछ नकारात्मक विशेषताओं वाले होते हैं, जै, जैसे राज्य के प्राधिकार को सीमित करने से संबंधित। जब बच्चों हम आर्टिकल चौदह पढ़ेंगे, <clears throat> विधि के समक्ष समानता, विधि के समक्ष समान संरक्षण, उस समय आपको ये वाला पॉइंट बहुत ही विस्तृत तौर पे समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी के लिए इतना समझिए कि हमारे कुछ अधिकार ऐसे हैं जो नकारात्मक विशेषताओं वाले होते हैं। नकारात्मक का मतलब क्या है कि राज्य के प्राधिकार को सीमित करना, कि भाई राज्य यदि चाहे तो हमारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन नहीं कर सकता, और कुछ अधिकार राज्य के इस प्राधिकार को सीमित करते हैं। वो क्या है, कैसे है, आर्टिकल चौदह तक वेट कीजिए, क्योंकि अभी सारी चीजें बता दूंगी तो आगे ये पूरा एक सार है मौलिक अधिकारों का। विशेष तौर पे हमें इस जो मौलिक अधिकारों की विशेषताएं हैं इनको मौलिक अधिकार करने के बाद पढ़ना चाहिए, लेकिन मेरा पैटर्न अलग है। मुझे ऐसा लगता है कि आप जब आप आर्टिकल पढ़ने लगे, फॉर एग्जाम्पल बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, आप आर्टिकल पढ़, पढ़ने लगे, उससे पहले आपके दिमाग में जो एक जो मोटा मोटा मौलिक अधिकार क्या है, विशेषताएं क्या है, वो आपके दिमाग में क्लियर हो जाए, स्पष्ट हो जाए, तो इस उद्देश्य से मैं पहले लेके आई हूँ, ठीक है। और कुछ सकारात्मक होते हैं जो व्यक्तियों के लिए विशेष सुविधाओं का प्रावधान करते हैं, जैसे कि विधि के समक्ष समान संरक्षण जो यूएसए से ली गई है, यह एक सकारात्मक है, यानी कि राज्य समाज का जो पिछड़ा तबका है, महिलाएं हैं, वृद्ध हैं, दिव्यांग हैं, अनुसूचित जातियां हैं, अनुसूचित जनजातियां हैं, उनके उत्थान के लिए, यहाँ लिखती हूँ, उनके उत्थान के लिए, उनके उत्थान के लिए, उनको मुख्य धारा में शामिल करने के लिए क्या कर सकता है, विशेष प्रावधान कर सकता है। इतनी बात आपको ध्यान रहेगी कि भाई कुछ जो अधिकार हैं वो नकारात्मक प्रवृत्ति के हैं, कुछ अधिकार सकारात्मक प्रवृत्ति के लिए। अभी के लिए इतना याद रखो, आपको जब हम आर्टिकल चौदह पढ़ेंगे बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। अब देखिए ये न्यायोचित होते हैं, बार बार मैंने कहा है और इस कक्षा की शुरुआत में भी कहा था कि न्यायोचित होते हैं। इसका मतलब क्या है, व्यक्तियों को अदालत जाने की गारंटी है, उच्चतम न्यायालय द्वारा गारंटी व सुरक्षा दी गई है। यदि मेरे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है तो मैं डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकती हूँ। इतनी सी बात आपको याद रखनी है कि भाई मौलिक अधिकार न्यायोचित होते हैं। और जब हम मौलिक अधिकार और डीपीएसपी, यहाँ लिखती हूँ ऊपर देखो, जब हम fundamental fundamental right and DPSP में एक बड़ा डिफरेंस देखते हैं दोस्तों, तो यही देखते हैं कि जो मौलिक अधिकार हैं वो न्यायोचित हैं। हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं यदि हमारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है तो, लेकिन डीपीएसपी न्यायोचित नहीं है। हम सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते यदि हमें संविधान में जो डीपीएसपी का प्रावधान किया गया वो नहीं प्राप्त होते हैं तो। ठीक, डीपीएसपी पढ़ेंगे तो और डिटेल से पढ़ेंगे। एक छोटी थोड़ी थोड़ी अपनी जो नए बच्चे हैं वो अपनी अवधारणात्मक समझ बनाते चलें, हमें चीजों को कैसे पढ़ना है। चीजें बहुत आसान है दोस्तों, आपस में जुड़ी हुई हैं, हमें हर चीज को पढ़ते समय इन बातों का ध्यान रखना है। इतनी विशेषताएं आप लोगों को समझ में आई। अब देखिए ये बोल रहा है ये स्थायी नहीं है, संसद इनमें कटौती या कमी कर सकती है। आऊंगी, घबराना नहीं है, लेकिन संशोधन अधिनियम के तहत, ना कि साधारण विधेयक द्वारा और मूल ढांचे को प्रभावित किए बिना किया जा सकता है। ये मूल ढांचा दोस्तों बार बार आपको हमारी पॉलिटी में सुनने को मिलेगा। मैंने मूल ढांचे के ऊपर एक बहुत ही बेहतरीन यूट्यूब पे ही मेरी क्लास है, आप जाके उसको सुनिए, मूल ढांचे की अवधारणा एकदम स्पष्ट हो जाएगी। अब आते हैं टॉपिक पे। अब ये बोल रहा है इसकी विशेषताएं कि भाई मूल अधिकार स्थायी नहीं है, यानी कि यदि ये कहें कि मूल अधिकार बिल्कुल ऐसे ही रहेंगे तो ऐसे नहीं है। यदि संसद चाहे तो मूल अधिकारों में कटौती कर सकती है, उनको परिवर्तित कर सकती है, लेकिन मूल ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती। एक बात आपको याद हो जाएगी कि भाई मूल ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती, हालांकि कटौती कर सकती है। अब दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है कि ये जो कटौती करेगी, ये जो कटौती करेगी ये कैसे करेगी? क्या एक विधि बना के कर देगी, भाई एक साधारण विधेयक द्वारा कर देगी, या फिर मौलिक अधिकारों में कटौती करने के लिए, कहाँ लिखें, एक बार इरेज कर लेती हूँ, मौलिक अधिकारों में कटौती करने के लिए संविधान, संविधान ऊपर देखिए, संविधान संशोधन की प्रोसेस के तहत वो संशोधन कर सकती है या परिवर्तित कर सकती है। संविधान संशोधन की प्रोसेस के ऊपर क्लास आई है, जाके देखिए, पता लग जाएगा, और उसमें कैसे कैसे संशोधन होते हैं समझना बहुत जरूरी है। तो याद रखना है, मौलिक अधिकारों में यदि संसद चाहे कि वो विधि बना के परिवर्तन कर देगी तो नहीं कर सकती। मौलिक अधिकारों में संशोधन या उसमें कटौती या परिवर्तन करने के लिए संसद संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत ही कटौती कर सकती है। इतनी बात एकदम दिमाग में बैठा लेनी है आप लोगों को, ठीक है।
अब देखिए अगली विशेषता कि भाई राष्ट्रीय आपातकाल की सक्रियता के दौरान, राष्ट्रीय आपातकाल में बार बार बोलती हूँ, जैसे ही राष्ट्रीय चीजें रिवाइज आपके दिमाग में कैसे बैठती हैं, जैसे ही वो चीजें आए ना एकदम अपने आप मन में, राष्ट्रीय आपातकाल मतलब 352, राष्ट्रीय आपातकाल भाई 352 के तीन आधार होते हैं, युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह। बस इतनी चीज आपके दिमाग में आनी चाहिए कि दोस्तों जब राष्ट्रीय आपातकाल लगता है तो ये बात ध्यान रखनी है कि हमारे जो मौलिक अधिकार 20 और 21 जो है वो निलंबित नहीं होते हैं और बाकी जो अधिकार हैं वो निलंबित हो जाते हैं। तो ये बार बार पीटी का फेवरेट क्वेश्चन है कि कौन से अधिकार भाई निलंबित नहीं होते। और जो मैंने अपनी एमसीक्यू की क्लास करवाई है जिसमें मैंने UPSC के ही क्वेश्चन बार बार करवाए हैं, ias, सीडीएस, सीएपीएफ और अलग अलग, शनिवार को आती है मेरी वो क्लास, उसमें ये क्वेश्चन डायरेक्ट UPSC UPSC pre में ही पूछा गया था, जो ias का प्री है उसमें ही पूछा गया है, ठीक है, बिल्कुल वन लाइनर क्वेश्चन है और गलत करके आते हैं बच्चे, ठीक है। 20 और 21 को छोड़ के बाकी अधिकार निलंबित हो सकते हैं 352 में, याद रखना है, ठीक है। अब अनुच्छेद 19 में उल्लिखित छह मूल अधिकारों को तब स्थगित किया जा सकता है जब युद्ध या विदेशी आक्रमण के आधार पर राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा हो। इन्हें सशस्त्र विद्रोह या आंतरिक आपातकाल के आधार पर स्थगित नहीं किया जा सकता। दोस्तों ये थोड़ा सा डिटेल्ड विषय है, याद रखिएगा कि जब हम आपातकालीन प्रावधान पढ़ेंगे, जब हम आपातकालीन प्रावधान पढ़ेंगे तब हम पढ़ेंगे, एक आर्टिकल हम पढ़ते हैं 358, ठीक, और एक पढ़ते हैं 359। यहीं पे अगर मैं आप लोगों को बता दूंगी ना तो कंफ्यूजन हो जाएगा, ये थोड़ा डिटेल में चला गया है कि उसमें भी फिर पूरा प्रोविजन है मौलिक अधिकारों के कौन कौन से किस किस सिचुएशन में परिवर्तित होते हैं, उस पे हम वहां पे पढ़ेंगे। थोड़ा धैर्य बनाए रखें, इस बात के लिए आश्वस्त रहें कि जब आपकी पॉलिटी की क्लासेस कंप्लीट होंगी उस समय तक आप पॉलिटी में बहुत ही कॉन्फिडेंट हो चुके होंगे, इतना विश्वास आपको करके चलना पड़ेगा, ठीक है। तो इतना अभी के लिए इतना ध्यान रखो भाई, 20 और 21 को छोड़ के बाकी अधिकार निलंबित हो जाते हैं। और फिर इतना डिटेल में जो ये है ना कि 19 में जो छह जो अधिकार होते हैं वो दो कंडीशन में ही होते हैं, युद्ध या विदेशी आक्रमण। आंतरिक जो ये सशस्त्र विद्रोह है उस सिचुएशन में 19 निलंबित नहीं होता या स्थगित नहीं होता, ठीक है। ये हम वहां पढ़ेंगे बहुत अच्छे से। अब देखिए अगला है संपत्ति के अधिकार को छोड़ दीजिए, ये दिमाग में घुसने वाला है नहीं और ये याद भी मत करना, लिख लो इसे। जब आप पीडीएफ डाउनलोड करें करोगे ना, मैं कोशिश करूंगी इसे हटवा दूं वहां से, तो इसे लिख लो आप। अब आ, आगे आइए, सशस्त्र बलों सशस्त्र बलों अर्ध सैनिक बलों, पुलिस बलों, गुप्तचर संस्थाएं, जो भी हमारी गुप्तचर संस्थाएं होती हैं और ऐसी ही सेवाओं से संबंधित सेवाओं के क्रियान्वयन पर संसद प्रतिबंध आरोपित कर सकती है। आर्टिकल, ठीक है, यानी कि आर्टिकल जो 33 है उसके तहत इनको क्या अधिकार दिए गए हैं, तो हमें ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि भाई यदि कोई सदस्य है अर्ध सैनिक या जो भी सैनिक बल का, ठीक है, यहाँ पे हम पीछे जा रहे हैं, यहाँ पे आइए, तो वो अगर कहें कि नहीं भाई हमें तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, हम तो प्रेस में जा सकते हैं, प्रेस को बता सकते हैं क्या क्या व्यवस्थाएं हो रही हैं, या हमें संगठन बनाने का अधिकार है, तो ऐसा अधिकार यदि संसद चाहे तो उनके अधिकारों में कटौती कर सकती है। पहली बात ध्यान रखिएगा, मार्कर उठा लेते हैं जी। पहली बात क्या ध्यान रखोगे, उनके अधिकारों में जो संसद है वो क्या कर सकती है, कटौती कर सकती है। पहली बात कटौती कर सकती है। दूसरी बात, यदि कटौती करती है तो कह देंगे भाई हमारा तो जो है ना मौलिक अधिकार का उल्लंघन कर रही है संसद, हम तो जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, हम तो चले सुप्रीम कोर्ट, तो ऐसे नहीं चलता है। और ये इसीलिए क्लियरली तौर पे आर्टिकल 33 में स्पष्ट तौर पे लिखा गया, यदि संसद चाहे तो इन सेवाओं में जो भी लोग हैं, व्यक्तियां व्यक्ति हैं, हमारे जो सेना बल के जवान हैं, उनके अधिकारों का जो में कटौती संसद कर सकती है और वो सुप्रीम कोर्ट या न्यायालय नहीं जा सकते। एक बात याद रखनी है। और दूसरी बात आपको क्या याद रखनी है, जब 33 पढ़ेंगे तो भी अच्छे से पढ़ेंगे कि जो ये कटौती है ये केवल संसद कर सकती है, विधानमंडल को ये करने का अधिकार नहीं है। अब देखिए, ऐसे इलाकों में भी इनका क्रियान्वयन रोका जा सकता है जहां फौजी कानून प्रभावी हो, यानी कि कुछ ऐसे इलाके होते हैं जो अशांत इलाके होते हैं, वहां फौजी कानून प्रभावी होता है। और फौजी कानून का मतलब क्या है, सैन्य शासन से है जो असामान्य परिस्थितियों में लगाया जाता है। जैसे जम्मू कश्मीर में कुछ एरियाज हैं जहां पे फौजी शासन होता है, कई बार वन फोर्टी फोर है। ऐसी सिचुएशन में यदि नागरिक कहें कि भाई हमारे हमें जो है ना संगम या संघ बनाने का अधिकार है, हमें सम्मेलन करने का अधिकार है, तो ऐस उस समय भी आपके अधिकारों को वरीयता नहीं दी जाएगी। पहली बात आर्टिकल 34 में साफ साफ लिखा है। और यदि आप अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर न्यायालय जाते हैं तो न्यायालय इस मामले में हस्तक्षेप नहीं कर सकता, सीधे तौर पे लिख दिया गया है। दो बातें याद रहेंगी, आर्टिकल 33 और आर्टिकल 34। घबराना नहीं है, हम अलग से भी पढ़ेंगे, एकदम आपके दिमाग में बैठ जाएंगे। ये तो मैं एक ओवरव्यू दे रही हूं आप लोगों को, ठीक है।
चलिए, इनमें से ज्यादातर अधिकार स्वयं प्रवर्तित हैं, जबकि कुछ को कानून की मदद से प्रभावी बनाया जाता है। ऐसा कानून देश की एकता के लिए संसद द्वारा बनाया जाता है, ना कि विधानमंडल द्वारा, ताकि संपूर्ण देश में एक रूपता बनी रहे। ठीक है, तो देश की एकता अखंडता के लिए ऐसा करना पड़ता है, क्योंकि यदि हमने अर्धसैनिक बलों, सशस्त्र बलों, पुलिस बलों को ये अधिकार दे दिए तो जो सरकार की कुछ इंपॉर्टेंट सूचनाएं होती हैं वो उनको प्रसारित करवा सकते हैं, अपना संगठन बना सकते हैं, खुद संगठन बना के हड़ताल वड़ताल कर देंगे और किसी तरीके की अशांति की व्यवस्था आ गई तो फिर कैसे सुलझेगा देश इस तरीके की सिचुएशन से। तो यदि ये आर्टिकल तैंतीस, चौंतीस और पैंतीस का प्रोविजन हमारे संविधान में किया गया है दोस्तों, तो वो बहुत कुछ सोच समझ के किया गया है। ठीक है, इसको भी हमें समझना है। अब देखिए, हमने जो मौलिक अधिकार हैं उनकी विशेषताओं को एक राउंड देख लिया, रिवाइज भी करवाऊंगी आप लोगों को, इतना समझ में आ रहा है आप लोगों को। अब देखिए, अब हम आज का जो टॉपिक है, मेरा मार्कर भाग जाता है कहीं, ठीक है, आज का जो टॉपिक है एक एक आर्टिकल करके पढ़ना, और इन आर्टिकल्स के बाद भी मैं बताऊंगी कैसे अधिकारों को डिवाइड किया गया है। तो पहला हम पढ़ते हैं आर्टिकल जो बारह है, आर्टिकल बारह है, बारह से पैंतीस मौलिक अधिकारों की बात की गई है। बार बार इसलिए लिखती हूँ आप लोगों को याद हो जाए। मूल अधिकारों से संबंधित विभिन्न उपबंधों राज्य शब्द का प्रयोग किया गया है। अनुच्छेद बारह में भाग तीन के उद्देश्य के तहत परिभाषित किया गया है, यानी कि जो भाग बारह है उसमें राज्य शब्द को परिभाषित किया गया है कि राज्य में क्या-क्या शामिल है। अब जैसे आप लोगों के सामने पीटी में क्वेश्चन आ सकता है कि राज्य में निम्न में से क्या-क्या शामिल है। एक बार हम इसको पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको एक इजी वे बताऊंगी इसको याद करने का। पहला है भाई, इनके अनुसार राज्य में निम्नलिखित हैं। तो पहला कह रहा है कि कार्यकारी एवं विधायी अंगों को संघीय सरकार में क्रियान्वित करने वाली सरकार और भारत की संसद। पहली पूरी लाइन को मत पढ़ना, मत पढ़ना, ठीक है, इतना विद्वान बनने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे आप दो चीजें गोल कीजिए बस, एक तो भाई सरकार है और भारत की संसद, ठीक, ये दोनों राज्य में आएंगी, ठीक। जब भी, भी राज्य का जिक्र होगा तो सरकार और भारत की संसद राज्य है। अब इस पूरी लाइन को पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर हमें जाना है सरकार पे और राज्य विधान मंडल पे, ये भी राज्य ही कहलाएंगे, राज्य ही इनको कहा जाएगा। तीसरा, सभी स्थानीय निकाय, जितने भी स्थानीय निकाय होते हैं दोस्तों, चाहे उसमें नगर पालिकाएं हैं, पंचायत है, जिला बोर्ड है, या जो सुधार न्यास, जितने भी हमारे स्थानीय निकाय होते हैं वो सब राज्य की परिभाषा में आते हैं। अगला है अन्य सभी निकाय अर्थात संवैधानिक या गैर संवैधानिक प्राधिकरण, जैसे इसमें L I C, L I C, O N G C और आपका सेल।
या जितने भी हैं, सेल गेल भेल, जितने भी हमारे नवरत्न हैं, महारत्न हैं। अब इतनी बड़ी लिस्ट है, बहुत, इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं, आप लोगों को याद नहीं रहेंगी ना। अब आपको ऑप्शन दे दिया, पांच छह ऑप्शन दे दिए, UPSC में कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछता भी है। मान लो आपको एक क्वेश्चन दे दिया, आपको इसको इरेज करते हैं पहले, आपको ना एक क्वेश्चन दे दिया और उसमें छह विकल्प दे दिए, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी। अब इतनी चीजें पहली बात तो याद नहीं रहती, और दूसरी बात आपने याद भी कर ली तो एग्जाम के प्रेशर में हम चीजों को एलिमिनेट नहीं कर पाते कई बार। तो इसके लिए क्या तरीका अपनाना है, पहली बात कि भाई सरकार संसद, सरकार विधानमंडल, नगरपालिकाएं या जितने भी वैधानिक और गैर संवैधानिक निकाय हैं, ये तो याद रखना ही है। एक बस एक चीज ध्यान रखना, ऐसे कोई भी संस्थान जिसमें सरकार की एक परसेंट भी भागीदारी है, इस चीज को गांठ बांध लेना कि जिसमें सरकार की एक परसेंट भी भागीदारी है वो सब राज्य की परिभाषा के दायरे में आएंगे। ठीक है, वो सब राज्य की परिभाषा के दायरे में आएंगे और ये चीजें भी आपको याद रखनी है। भाग बारह में साफ तौर पे कह दिया गया है कि राज्य की परिभाषा इसमें दी गई है। ठीक, उच्चतम न्यायालय के अनुसार यहाँ पे देखिए कि कोई भी निजी इकाई या एजेंसी जो बतौर राज्य की संस्था काम कर रही हो, अनुच्छेद बारह के तहत राज्य के अर्थ में आती है। बतौर राज्य की संस्था के तौर पे यदि वो काम कर रही हो, वो राज्य के दायरे में आएगी, राज्य के अर्थ में आएगी। और मैंने आपको बताया, बस इस फंडे को ध्यान रखना कि एक परसेंट से भी अधिक कोई भी ऐसी संस्था जिसमें एक परसेंट भी यदि राज्य की भागीदारी है, वो राज्य की परिभाषा में आ जाता है। आर्टिकल बारह में आपको बस इतना सा याद रखना है, ठीक है, और आपको याद रहेगा, ये मेरी उम्मीद है। अब देखिए आर्टिकल तेरह अब हम पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। आर्टिकल तेरह जो है, यहीं से दोस्तों हमको ध्यान रखना है, जो न्यायालय की बेसिक शक्ति है ना, नीचे देखिए, नीचे लिखती हूँ, न्यायालय की न्यायिक समीक्षा या पुनरावलोकन। हम पिछली क्लासेस में इसको बार बार पढ़ चुके हैं और जब न्यायालय पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो सोचिए, आप एक चीज को इतनी बार पढ़ते हैं कि आपके दिमाग में चीजें बैठना लाजमी है, वो बैठेंगी ही, बस आपको सुनना है और एक बार रिवाइज करना है। तो न्यायिक समीक्षा की बात आर्टिकल तेरह में क्लियरली कही गई है। अब हम आर्टिकल तेरह को डिटेल से पढ़ेंगे। अनुच्छेद तेरह घोषित करता है कि मूल अधिकारों से असंगत, मूल अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां शून्य होंगी।
उनका या तो ऐसी विधियां जो मूल अधिकारों से असंगत हैं, मतलब असंगत का मतलब क्या है, कोई संगति नहीं रखती हैं, उनका मूल अधिकारों से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, और वो मूल अधिकारों का एक तरीके से उल्लंघन करती हैं और उनका अल्पीकरण, उनको कम करने वाली जितनी भी विधियां हैं, विधियां हैं जितनी भी, वो क्या होंगी, वो शून्य होंगी, वो शून्य होंगी। तो इतना हम लोगों को ध्यान रखना है कि शून्य होंगी। अब इसको हम थोड़ा सा डिटेल वे में पढ़ेंगे। डिटेल वे में पढ़ने का मतलब क्या है, इसमें मैंने वो कुछ चीजें इसमें नोट नहीं की हैं तो उसको हम अलग से देखेंगे। इसको पहले पूरा देख लेते हैं फिर देखेंगे। अब देखिए कि ये न्यायिक समीक्षा योग्य है। यह शक्ति उच्चतम न्यायालय आर्टिकल 32 बहुत अच्छे से पढ़ेंगे डिटेल में, जिसमें पांच रिटों की चर्चा है, मैं बता चुकी हूं आपको पहले भी। और उच्च न्यायालय अनुच्छेद 226, ठीक है, आर्टिकल 32 ध्यान रखना है, आर्टिकल 226 ध्यान रखना है। तो ये न्यायिक समीक्षा योग्य है जो किसी विधि को मूल अधिकारों का उल्लंघन के, करने के आधार पर संवैधानिक या अवैध घोषित करती है। न्यायिक समीक्षा को दोस्तों मैं कई बार बता चुकी हूँ, मेरी आठ क्लासेस ही आई हैं और यकीन मानिए मैंने अपनी आठ क्लासेस के दौरान आप लोगों को सात आठ बार बता बता दिया होगा कि भाई न्यायिक समीक्षा क्या है। एक लाइन में ध्यान रखना है कि न्यायिक समीक्षा न्यायपालिका का वो अधिकार है, वो शक्ति है जिसके माध्यम से न्यायालय या न्यायपालिका विधानमंडल या कार्यपालिका के द्वारा पारित किए गए किसी कानून को वैध या अवैध घोषित कर सकती है। ठीक, यदि जो संसद है या कार्यपालिका है ऐसा कानून बनाती है जो क्या करे, जो संविधान के जो मौलिक विशेषताएं हैं उनके विपरीत हो, तो न्यायालय का ये दायित्व है कि वो न्यायिक समीक्षा के माध्यम से उन विधियों को, उन कानूनों को अवैध घोषित कर सकती है, अवैध घोषित कर सकती है न्यायिक समीक्षा के तहत। ठीक है, इतना ध्यान रहेगा। जो किसी विधि को मूल अधिकारों का उल्लंघन होने के आधार पर संवैधानिक या असंवैधानिक घोषित करती है। यदि कोई विधि, मैंने पीछे जब विशेषताएं बताई थी ना तो भी आप लोगों को बताया था, एक बार पीछे दिमाग दौड़ाइए कि संसद जो है ना मूल अधिकारों में कटौती तो कर सकती है, लेकिन ऊपर देखिए, ऊपर लिख रही हूं, लेकिन कोई विधि बनाकर कटौती नहीं कर सकती कि संसद ने कहा भाई विधि बना दो, मौलिक अधिकारों में कटौती कर दो, ऐसे कटौती नहीं कर, कर सकती। संसद को यदि कटौती करनी है तो संवैधानिक।
संशोधन, संवैधानिक संशोधन की प्रोसेस के माध्यम से वो कटौती कर सकती है। विधि की क्या प्रोसेस है, संवैधानिक संशोधन की क्या प्रोसेस है, संवैधानिक संशोधन वाले टॉपिक में जाके देख लेना, समझ लेना, चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो संवैधानिक संशोधन के माध्यम से परिवर्तन करती है, कर सकती है। और यदि संसद विधि के माध्यम से कटौती करे तो क्या न्यायालय न्यायिक समीक्षा के माध्यम से उन विधियों को क्या कर सकती है, क्या कर सकती है, अवैध घोषित कर सकती है। यानी अनुच्छेद जो तेरह के अनुसार विधि शब्द को व्यापक रूप दिया गया है। अब इस विधि में क्या-क्या चीजें शामिल होंगी ये हमको ध्यान रखना है। विधि में क्या-क्या चीज शामिल होंगी, तो सबसे पहले हमें देखना है स्थायी विधियां, संसद या विधान मंडल जो विधि बनाती है, ठीक है। पहली चीज विधि जो संसद बनाए या राज्य विधान विधानमंडल जो बनाए, ऐसी विधियां आएंगी इसके दायरे में। अस्थायी विधियां, अस्थायी विधि में क्या होता है, जैसे अध्यादेश, आर्टिकल याद है आप लोगों को 123 के तहत राष्ट्रपति और 213 के तहत राज्यपाल को अध्यादेश की शक्ति है। जब हम पढ़ेंगे राष्ट्रपति और राज्यपाल तो अध्यादेश को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, क्वेश्चन बनते हैं बार बार। तो जैसे अध्यादेश के माध्यम से कोई विधि बनी तो वो अस्थायी होती है। और इसके अलावा दोस्तों आप लोगों को क्या क्या ध्यान रखना है, कोई भी विधि, आदेश, अध्यादेश, नियम, उपनियम, उपविधि, अधिसूचना, ये कुछ कुछ शब्द ध्यान रख लेने हैं कि कोई भी ऐसी विधि जो संसद बनाए या राज्य विधानमंडल बनाए, अध्यादेश, आदेश, उपविधि, नियम, विनियमन, अधिसूचना, यदि इनमें से किसी के भी द्वारा मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है या मौलिक अधिकारों में कटौती होती है तो क्या न्यायालय न्यायिक समीक्षा के माध्यम से उन विधियों को, उन अध्यादेशों, आदेशों, नियम, उपनियम, इन सब को क्या कर सकता है, अवैध घोषित कर सकता है। ये न्यायालय को शक्ति दी गई है आर्टिकल तेरह के तहत न्यायिक समीक्षा की। तो आप लोगों से ये पूछे कि न्यायिक समीक्षा की जो शक्ति है न्यायपालिका की, उसको जो आधार है वो कौन से आर्टिकल से मिलता है, तो याद रहेगा आप लोगों को आर्टिकल तेरह। इस ये आर्टिकल ध्यान रखना, कई लोगों को ना समझ में ही नहीं आता आर्टिकल तेरह, कई बड़े बड़े खिलाड़ियों को भी समझ में नहीं आता, ठीक है। और कोई भी ऐसी प्रथा हो या रूढ़ी हो जो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करे, उसे भी जो न्यायालय है वो क्या कर सकता है, अवैध घोषित कर सकता है। इतनी सी बात आपको याद रखनी है आर्टिकल तेरह के संदर्भ में कि भाई किस तरीके से हमने बोला कि भाई न्यायिक समीक्षा की शक्ति दी गई है इसके तहत, और अधिकारों का अल्पीकरण करने वाली जो भी विधियां हैं वो अवैध घोषित होंगी, और कौन कौन सी चीजें विधि शब्द में कौन कौन सी चीजें शामिल है, तो हमने देख लिया संसद के द्वारा बनाए गए कानून, अध्यादेश, आदेश, नियम, उपनियम और ये सारी चीजें।
अब देखिए, अनुच्छेद तेरह घोषित करता है कि संविधान संशोधन कोई विधि नहीं है, इसलिए उसे चुनौती नहीं दी जा सकती। अब ये भी ना एक डिबेट का मामला था, डिबेट, इस पे बहुत डिबेट चली दोस्तों, कोर्ट के बीच में और सरकार के बीच में बहुत डिबेट चली। कभी कोर्ट ने कुछ आदेश दिए, फिर अपने ही आदेशों को बदला और फाइनली कंक्लूजन ये निकला, आज जो स्थिति है कि भाई जो आर्टिकल तेरह के तहत जो विधि शब्द है ना, आर्टिकल तेरह के तहत विधि शब्द है, बता चुकी हूं, वो संवैधानिक संशोधन से अलग है। जैसे दोस्तों उन्नीस सौ सड़सठ का गोलकनाथवाद याद करो, और जिसने मूल ढांचा देख, ये बहुत डिटेल से समझनी है, मूल ढांचे वाली क्लास जाके देखो, यहाँ मैं संक्षिप्त तौर पे बताती हूँ। उन्नीस सौ सड़सठ का गोलकनाथवाद, जिसमें ये बोल दिया गया था कि संसद किसी भी सूरत में मौलिक अधिकारों में परिवर्तन नहीं करती, चाहे वो संवैधानिक संशोधन के माध्यम से ही परिवर्तन करे। और उसमें क्लियरली बोल दिया गया था कि जो संवैधानिक संशोधन है और जो विधि है वो एक ही है, ठीक है, जो संवैधानिक संशोधन है और जो विधि है वो एक ही है, ठीक। उसके बाद बाद के डिसीजंस में ये बात की गई कि भाई यदि संसद विधि बनाकर अगर मौलिक अधिकारों में कटौती करती है तो वो गलत होगा, लेकिन यदि संसद संविधान संशोधन करके मौलिक अधिकारों में कटौती करती है तो वो अवैध नहीं होगा, वो कटौती कर सकती है। क्यों क्यों कटौती कर सकती है? क्योंकि विधि अलग है और संवैधानिक जो संशोधन है, जो संवैधानिक संशोधन है वो अलग है। अब आइए पहले लाइन पे, ये बैकग्राउंड आप लोगों को समझ में आया, कोशिश तो की है समझाने की, थोड़ा पानी वानी पी लीजिए बच्चों, यहीं तक थोड़ा सा <clears throat> एक बेस अगर मौलिक अधिकारों पे बन जाएगा तो मजा आएगा मौलिक अधिकार पढ़ने में। भाई इतनी महत्वपूर्ण चीज हमें मिली है एज अ भारतीय नागरिक, तो हमें पता भी तो होना चाहिए ना हमारे क्या क्या अधिकार हैं, ठीक है। तो ये तो सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक होना चाहिए क्योंकि यहाँ हमें मिला है कुछ, तो इसको तो एकदम जाग के पढ़ना है, सोते सोते नहीं, ऊँघते हुए नहीं पढ़ना है इस टॉपिक को, एकदम जागते हुए पढ़िए। दोबारा पढ़िए इस लाइन को कि अनुच्छेद तेरह क्या घोषित करता है कि भाई संविधान संशोधन कोई विधि नहीं है, इसलिए उसे चुनौती नहीं दी जा सकती। समझ गए होंगे, ठीक है। उच्चतम न्यायालय ने केशवानंद वाद उन्नीस सौ तिहत्तर में कहा कि मूल अधिकारों के हनन के आधार पर संविधान संशोधन को चुनौती दी जा सकती है। उच्चतम न्यायालय ने क्या कहा केशवानंद में? मूल अधिकारों के हनन के आधार पर संविधान संशोधन को चुनौती दी जा सकती है। कब?
यदि वो मूल ढांचे के खिलाफ हो तो। वैसे हम चुनौती नहीं देंगे, आप मूल अधिकार, केशवानंद वाद में भी ये बात बोली, ये लाइन, ये लाइन जो है ना थर्ड वाली, ये सेकंड लाइन से इंटरलिंक है दोस्तों। केशवानंद वाद में भी क्या बोल दिया था कि भाई आप कटौती कर लो, संसद को खुश कर दिया था, आप कटौती करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन एक बात ध्यान से सुनो, मूल अधिक मूल ढांचे की तरफ देखना भी मत, आप मूल ढांचे में संशोधन नहीं कर सकते, बाकी जगह संशोधन कर सकते हो। ठीक, थोड़ा टिपिकल है, मैं भी समझती हूँ। तो मूल ढांचे वाली क्लास एकदम सुननी है, याद से सुननी है। अगर इसको बहुत जो क्रिस्टल क्लियर करना है तो वो क्लास जाके सुनिए। ये तेरह हमें इतना ध्यान रहेगा, ठीक है। अब तेरह में मैं आप लोगों को दो तीन एक्स्ट्रा चीजें करवा देती हूँ। देखिए बेयर एक्ट जब आप पढ़ेंगे दोस्तों तो आर्टिकल तेरह एक में लिखा गया है, आर्टिकल तेरह एक, आप ऐसा कीजिए पेन कॉपी में ये चीजें लिख लीजिए, ये मेरी स्लाइड में नहीं ऐड ऑन हो पाई हैं, लिख लीजिए। आर्टिकल तेरह एक में क्लियरली लिखा गया है कि संविधान के पूर्व की विधियां, संविधान के पूर्व की विधियां वहां तक, वहां तक क्या शून्य होंगी जहां तक वो मौलिक अधिकारों का, जहां तक वो एफआर का उल्लंघन करती हैं। तेरह एक में साफ बोल दिया गया कि भाई संविधान के पूर्व, अब जैसे हमारा संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, ठीक, 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ। अब संविधान लागू होने से पहले बहुत सारी विधियां थी, 26/1/1950 को लागू हुआ। अभी संविधान लागू होने से पहले बहुत सारी विधियां थी जो पिछले समय से लागू होती चली आ रही थी। अब यदि वो विधियां मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करती हैं तो वो शून्य होंगी। जैसे एक एग्जाम्पल दूं, 1930 के आसपास का ना एक शिक्षा एक्ट था, उसमें क्या था कि भाई इसका वाइस चांसलर कैसे नियुक्त होगा, क्या क्या प्रक्रियाएं होंगी, वो सारी चीजें थी। उसमें ना एक क्लोज था, उसमें एक क्लोज था कि भाई इस पर्टिकुलर जाति के व्यक्ति इस शिक्षण संस्था में नहीं पढ़ सकते। तो ये क्या होगा, एक जाति के लोगों के अधिकारों का उल्लंघन हुआ, ठीक है। तो जब हम तेरह एक पढ़ेंगे तो 1930 का जो वो शिक्षा एक्ट था उसका वो प्रोविजन जो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है वो क्या होगा, वो शून्य हो जाएगा और बाकी प्रोविजन चलते रहेंगे। ठीक है, इतनी बात समझ में आई वो, और बाकी प्रोविजन चलते रहेंगे। इतनी सी बात आप लोगों को, ठीक है, तो इतनी बात आप लोगों को समझनी है। अब दोस्तों इसी में ना एक थ्योरी निकलती है, जब हम आर्टिकल तेरह एक पढ़ते हैं तो इसी में एक थ्योरी निकलती है, आच्छादन का सिद्धांत। आच्छादन का सिद्धांत लिख लीजिए, तेरह एक आप लोगों ने लिख लिया, संविधान के पूर्व की विधियां वहां तक अवैध या शून्य होंगी जहां तक वो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करती है। इसी से आया, ये पूछ लेता है कई बार दोस्तों, आच्छादन, आच्छादन का सिद्धांत, इसे ही बोलते हैं थ्योरी ऑफ एक्लिप्स बोलते हैं, एक्लिप्स, थ्योरी ऑफ एक्लिप्स, ठीक है। इसमें क्या कहा गया कि भाई संविधान के जो पूर्व की विधियां हैं, ठीक, कोई भी विधि है, जैसे हमने 1930 वाली विधि ली, वो वहां तक शून्य है जहां तक, यानी कि इस 1930 के एक्ट का जो पार्ट जिसमें लिखा था ना कि एक विशेष जाति के लोग यहाँ पे नहीं पढ़ सकते, वो पार्ट ही अवैध होगा या शून्य होगा, बाकी जो इसके भाग हैं 1930 के वो चलते रहेंगे, वो प्रभावी बने रहेंगे। यानी थ्योरी ऑफ एक्लिप्स क्या कहता है कि यदि कोई पूरा, मान लो एक पूरा प्रस्ताव है, पूरा एक कानून है, उस कानून का केवल वो एक पार्ट अवैध हो जाएगा या शून्य हो जाएगा जो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है, उस कानून के बाकी प्रोविजन प्रभावी बने रहेंगे। समझ में आया? यानी 1930 का केवल वो पार्ट शून्य हो जाएगा और बाकी जो पार्ट थे कि भाई नियुक्ति कैसे है और ये सारी चीजें प्रभावी बनी रहेंगी। ये आर्टिकल तेरह एक याद रखना है, थ्योरी ऑफ एक्लिप्स, आच्छादन का सिद्धांत याद रखना है आप लोगों को, लिख लिया आप लोगों ने, और कहीं कोई डाउट आता है तो आप लोग मुझसे पूछेंगे। इसको इरेज करते हैं। अब हम आते हैं तेरह दो पे। तेरह दो में लिखा है दोस्तों, तेरह दो में लिखा है कि संसद के अधिनियम, संसद जो अधिनियम बनाती है संसद, संसद के अधिनियम यदि मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करते हैं तो वो उस सीमा तक क्या होंगे, शून्य होंगे, अवैध होंगे। ठीक है, इतनी बात संविधान के पूर्व की विधियां देख ली, संसद के अधिनियम देख लिए। अब इस तेरह दो से ही निकलता है दोस्तों पृथक्करण का सिद्धांत, एक बोलते हैं पृथक्करण का सिद्धांत। ठीक है, ये पृथक्करण का सिद्धांत, इसका मतलब क्या है दोस्तों, मान लो संसद ने एक अधिनियम बनाया, एक ये देखो ये बड़ा अधिनियम बना दिया, इस अधिनियम का एक छोटा सा पार्ट था जो एफआर का उल्लंघन कर रहा था। ठीक है, तो जो पृथक्करण का सिद्धांत है दोस्तों, इसके तहत क्या कि उस पूरे अधिनियम को हम अवैध घोषित नहीं करेंगे, बल्कि वो जो छोटा सा पार्ट था जो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन कर रहा था, हम उसको क्या करेंगे, अवैध घोषित कर देंगे और बाकी जो अधिनियम था वो चलता रहेगा। ये है पृथक्करण का सिद्धांत तेरह दो, तेरह दो। ठीक है, बेयर एक्ट में से आप इसको देख सकते हैं और कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों तेरह तीन की बात आती है, उसमें वही बात है, तेरह तीन में कि संविधान कोई भी ऐसा आदेश, अध्यादेश, नियम, उपनियम, अधिसूचना यदि मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करते हैं तो वो उस सीमा तक क्या है, शून्य है। और इन्हीं ते इन जो तीन आर्टिकल थे इन्हीं को मिला के मैंने आपको एक आर्टिकल में बता दिया। यदि आप आपको इतना डीपली नहीं जाना है, मैंने आप लोगों को आपके नॉलेज के लिए बता दिया। और ये क्यों बताया, क्योंकि ये चीजें आपको काम आएंगी, ठीक है, बहुत काम आएंगी। आप यदि आप जब मौलिक अधिकार लिख रहे हैं और आर्टिकल तेरह के ऊपर आ गया, आपने यदि आच्छादन के सिद्धांत का जिक्र नहीं किया, पृथक्करण के सिद्धांत का जिक्र नहीं किया, तो फिर आपका आंसर अधूरा माना जाएगा। मेरे बताने का उद्देश्य यही था, आपको ज्ञानी बता बनाना मेरा उद्देश्य नहीं था, परीक्षा की दृष्टि से वो इम्पोर्टेंट है, इसलिए मैंने आप लोगों को बताया। और मोटे तौर पे <clears throat> यदि आप आर्टिकल तेरह को देखना चाहते हो तो बस एक लाइन याद रख सकते हो कि भाई मूल अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां शून्य होंगी। विधि क्या है ये मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, ठीक है। अब देखिए मूल अधिकार एक नजर में हमने मोटे तौर पे देखा, मूल संविधान में छह अधिकार था थे, अब आ, सात अधिकार थे मूल संविधान में और अब छह हैं। संपत्ति के अधिकार को चवालीसवें संशोधन द्वारा कहाँ ऐड कर दिया गया, भाग बारह के तीन सौ क में ऐड कर दिया गया। और अब जो है हमारे पास छह अधिकार हैं, इनको एक एक करके हम पढ़ेंगे बहुत अच्छे से। सबसे पहला विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण, आर्टिकल चौदह, ठीक है। बेसिकली समता का अधिकार है दोस्तों आर्टिकल चौदह से अठारह। जब हम समता के अधिकार की बात करते हैं तो टोटल आता है। धर्म, मूल वंश, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर विभेद का जो प्रतिषेध किया गया है वो आर्टिकल पंद्रह में है दोस्तों। लोक नियोजन में विषय के आर्टिकल सोलह, अस्पृश्यता के अंत की बात आर्टिकल सत्रह, और सेना या विद्या संबंधी सम्मान के सिवाय उप, उपाधियों का रोक ये आर्टिकल अठारह। ये मैंने इसलिए शुरुआत में लिख दी कि एक बार आप कल की क्लास से पहले क्या करेंगे, इनको एक बार पढ़ेंगे आप, ठीक है। फिर आपको कल की क्लास बिल्कुल इजीली समझ में आएगी, क्योंकि आपका एक बेसिक जो इंफॉर्मेशंस होती हैं अधिकारों के बारे में वो आप लोगों के पास रहेंगी। फिर कल से हम एक एक अधिकार को डिटेल में पढ़ेंगे, विधियों के समक्ष समानता क्या है, संरक्षण क्या है, लोक नियोजन में अवसर का क्या मतलब है, उसमें कौन कौन से वाद आए, उसको हम डिटेल से पढ़ेंगे बिल्कुल ध्यान से, ठीक है। तो समता का अधिकार चौदह से अठारह है। स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस से बाईस से है, उन्नीस से लेके और बाईस तक है दोस्तों स्वतंत्रता का अधिकार। इसमें हम छह अधिकार, जिसमें वाक अभिव्यक्ति, सम्मेलन की स्वतंत्रता, संघ बनाने का अधिकार, निवास और वृत्ति, यानी कि वृत्ति का मतलब क्या होता है, आजीविका, कोई भी आजीविका अपनाने का जो अधिकार है वो आर्टिकल उन्नीस में विभिन्न उन्नीस एक ए, उन्नीस एक बी ऐसे व्यवस्था की गई है। अपराधों के लिए दोष सिद्धि संबंधी जो अधिकार है दोस्तों वो आर्टिकल बीस में है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का जो अधिकार है, गरिमा में पूर्ण जीवन का जो अधिकार है वो आर्टिकल इक्कीस में है। और प्रारंभिक शिक्षा का अधिकार आर्टिकल इक्कीस ए में है। कल की क्लास याद करो, संविधान संशोधनों वाली छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा <clears throat> जो छह से चौदह वर्ष के बच्चों को जो शिक्षा का अधिकार है उसे मौलिक अधिकार बना दिया गया और आर्टिकल 21 ए जोड़ा गया, ठीक है। हर चीज को इंटरलिंक करके पढ़ना है, तब चीजें याद रहती हैं हमको। कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध का संरक्षण है आर्टिकल 22, ठीक। तो आपको क्या करना है, एक राउंड कल की क्लास से पहले इनको अच्छे से पढ़ लेना है आपको। शोषण के विरुद्ध अधिकार है दोस्तों आर्टिकल 23 और 24 में, जिसमें बलात् श्रम का प्रतिषेध किया गया है आर्टिकल 23 में, और कारखानों आदि में बच्चों के नियोजन का प्रतिषेध की व्यवस्था की गई है आर्टिकल 24 में। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है आर्टिकल 25 से लेके 28 तक, जिसमें क्या क्या बोला गया है। एक तो भाई अंतःकरण की, धर्म को अबाध रूप से मानने, मैं किसी भी धर्म को मानूं, उसके अनुरूप आचरण करूं, उसका प्रचार करूं, इसकी मुझे स्वतंत्रता दी गई है आर्टिकल 25 में। धार्मिक कार्यों का प्रबंधन जो करने की स्वतंत्रता दी गई है 26 में। किसी धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता दी गई है 27 में। घबराना नहीं है, एक एक आर्टिकल को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे हम आगे आने वाली क्लासेस में। लेकिन आज आपका होमवर्क क्या है? होमवर्क आप लोगों का है कि इन आर्टिकल को जो नए बच्चे हैं, पुराने बच्चों को बिल्कुल अच्छे से याद होंगे, मैं इतना यकीन कर सकती हूँ, क्योंकि मूल अधिकार बेसिक चीज है और यदि आपको मूल अधिकार नहीं आते तो फिर सोचने की जरूरत है, चिंतन करने की जरूरत है अपनी प्रिपरेशन के लेवल पे, ठीक है। तो 27 में बात की गई है और कुछ शिक्षण संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता की बात 28 में की गई है, ठीक है। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार दिए गए हैं दोस्तों। अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति की सुरक्षा का प्रावधान आर्टिकल 29 में किया गया है। शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों को अधिकार दिया गया है बेसिकली आर्टिकल 30 में। संवैधानिक उपचारों का अधिकार 32 में है, जिसमें 5 रिट्स आती हैं, डिटेल में चर्चा करेंगे इस पे। फिर मैंने आप लोगों को बताया था कि वो अधिकार जो केवल मूल, जो केवल नागरिकों को प्राप्त है, तो बिल्कुल एकदम जैसे ही ये चीज आए ना तो कुछ नहीं, 15, 16, 19, 29 और 30, ये 5 चीजें ध्यान रख लेना। आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, आर्टिकल 19, आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30। और इनमें क्या है ये यहाँ पे भी लिखे हैं, मैं पीछे भी बता चुकी हूँ, और जब हम एक एक आर्टिकल को पढ़ेंगे वहां पे भी ध्यान रखेंगे। इस पूरी स्लाइड को देने का मतलब क्या है दोस्तों, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है और ये वो क्वेश्चन है यार, 15, 16, 19, 29, 30 क्या है इसमें बताओ, और क्वेश्चन गलत करके आ जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं यार, मतलब क्या हमने जो है ना ये 16 जो है ये हम नहीं दिए हैं, मतलब जो विदेशी नागरिकों को, ठीक है, या और कहीं कंफ्यूजन हो जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ऐसे याद करनी है चीजें। फिर विदेशियों को मूल अधिकार, अब इसमें इतना जाने की जरूरत नहीं है, आप मूल अधिकार आपने देख लिए, 12 से 35 तक मूल अधिकारों की व्यवस्था की गई है और उनमें से 5 अधिकार मैंने आप लोगों को बता दिए कि कौन-कौन से हैं।
इन उन्नीस, उनतीस और तीस, इन पांच को छोड़ के बाकी जो भी मूल अधिकार हैं वो विदेशियों को प्राप्त होंगे ना। अब ये दे देगा कि कौन से ऐसे मूल अधिकार हैं जो नागरिकों और विदेशियों को दोनों को प्राप्त हैं। शत्रु देश के लोगों को तो हम देते नहीं कुछ, ठीक है, दोनों को प्राप्त है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, पांच चीजें ध्यान रखनी है। उसके बाद आप आपको दे देगा ऑप्शन में अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद इक्कीस ए। अब दिमाग में आएगा यार इक्कीस ए कैसे दे देंगे हम उनको, प्रारंभिक शिक्षा का अधिकार कैसे दे देंगे उनको, लेकिन ज्यादा लॉजिक नहीं लगाना है, पांच चीजें ध्यान रख लेनी है बस, आपका काम हो जाएगा, पीटी पास हो जाएगा, इतनी मेरी गारंटी है। इन सब चीजों के आधार पे अगर आप पूरी स्टडी करते हो तो कैसे इंटरलिंक है चीजें आपस में। तो नागरिकों एवं विदेशियों को जो प्राप्त अधिकार हैं वो कौन कौन से हैं? आर्टिकल चौदह हम उनको देते हैं, आर्टिकल चौदह, आर्टिकल बीस, इक्कीस, इक्कीस ए, बाईस, तेईस, उसके बाद हमारा पूरा चौबीस आर्टिकल, ये मार्कर एक तो बड़ी प्रॉब्लम है इसकी, ये रहा आर्टिकल चौबीस, आर्टिकल पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस नहीं देंगे ना, तो इतना हमें ध्यान रखना है, ठीक है। इतनी बात आप लोगों को याद रहेगी, मैं उम्मीद करती हूँ। मैंने अपनी तरफ से आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे से समझाने की कोशिश की है। तो हमने मोटे तौर पे सबसे पहले देखा मौलिक अधिकार क्या है, कहाँ उनका जिक्र है, उसके बाद मैग्ना कार्टा की बात की, उसके बाद कैसे ये राजनीतिक लोकतंत्र की बात करते हैं और किस तरीके से तानाशाही को मर्यादित रखते हैं और इन्हें मूल क्यों कहा जाता है, ये सारी बातें हमने डिस्कस की दोस्तों। उसके बाद हमने देखा कि पहले सात थे मूल संविधान में, फिर संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया, अब वर्तमान में छह मौलिक अधिकार हैं, मूल अधिकार हैं। उसके बाद हमने विशेषताएं देखी एक एक करके कि कुछ सिर्फ नागरिकों को है, ये असीमित नहीं है, संतुलन पे आधारित है और ये न कुछ नकारात्मक विशेषताओं वाले हैं, कुछ सकारात्मक वाले हैं, ये न्यायोचित है, हम डायरेक्ट न्यायालय जा सकते हैं, ये स्थायी नहीं है, इसमें कटौती या कमी की जा सकती है संवैधानिक संशोधन के माध्यम से, विधि के माध्यम से नहीं। बहुत अच्छे से बता चुकी हूँ। राष्ट्रीय आपातकाल में बीस इक्कीस को छोड़ के निलंबित हो जाते हैं और फिर उन्नीस वाला मैंने बताया, जब आपातकाल पढ़ेंगे तो डिटेल से पढ़ेंगे, आर्टिकल 358 और 359। उसके बाद संपत्ति वाला मैंने कटवा दिया था। उसके बाद सशस्त्र बलों भाई तैतीस में हम यदि संसद चाहे तो उनके मूल अधिकारों में कटौती कर सकती है और वो न्यायालय नहीं जाएंगे, या जहां पे फौजी कानून है वहां पे भी मौलिक अधिकारों में कटौती की जा सकती है और ये देश की एकता अखंडता को सुनिश्चित करने के लिए ये प्रोविजन हमारे संविधान में शामिल किए गए। बारह आर्टिकल बारह राज्य की परिभाषा देखी, सरकार, संसद, सरकार, विधानमंडल, नगरपालिकाएं या स्थानीय जो शासन है बच्चों, इसके अलावा जो भी संवैधानिक या वैधानिक जो प्राधिकरण है जैसे L I C, O N G C, या इसके अलावा मैंने बताया एक परसेंट भी जिस संस्थान में राज्य की या सरकार की भागीदारी है वो सब राज्य की परिभाषा के अंडर आएंगे।
आर्टिकल तेरह को हमने बहुत अच्छे से पढ़ा और याद रखिए इस आर्टिकल तेरह को यदि आपने समझ लिया ना तो आप आधी जंग जीत चुके हैं, आधी जंग जीत चुके हैं। ये आर्टिकल तेरह अच्छे अच्छे लोगों को समझ में नहीं आता है, लेकिन है कुछ नहीं, देख लिया हमने बहुत अच्छे से। और उसके बाद हमने देखा किस तरीके से जो न्यायिक समीक्षा है उसको आधार देता है आर्टिकल तेरह, और मूल अधिकारों से असंगत विधियों में क्या क्या विधि में क्या क्या चीजें आती हैं वो हमने देखी, ठीक है। और किस तरीके से हमने देखा कि संशोधन और विधि के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं, और वाद की जब चर्चा की तो मैंने आप लोगों को बताया था कि मूल ढांचे का जो हमारा लेक्चर है उसमें जाके हमें इन चीजों को एक बार अच्छे से समझ लेना है। उसके बाद हमने एक एक करके ये अधिकारों की जो लिस्ट देने का निहितार्थ क्या है बच्चों, ताकि आप जो जो भी ये अधिकार हैं इनको अगली क्लासेस शुरू होने से पहले बहुत सारे मैं मैं हर एक उस नए बच्चे के दृष्टिकोण से अपनी स्लाइड्स को बनाती हूँ या पढ़ाती हूँ कि मेरे सामने बैठा हुआ बच्चा बिल्कुल नया है, उसे कुछ नहीं पता है, वो समझ सके, ठीक है। तो आप लोगों का होमवर्क है कि हमारे कौन कौन से अधिकार हैं उसकी एक पूरी लिस्ट मैंने आप लोगों को दी है। कल आप ये याद करके बैठेंगे और फिर हम एक एक अधिकार को पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में ज्यादा स्थायी तौर पे चीजें बैठ जाएंगी, ठीक है। तो ये हमने देखा। उसके बाद हमने विदेशियों को आ, कुछ ऐसे अधिकार हैं जो केवल नागरिकों को प्राप्त है, वो पांच अधिकार देखे, और नागरिकों और विदेशियों को उन पांच को माइनस करके जितने भी अधिकार होंगे वो सारे होंगे। तो इस तरीके से हमारी आज की जो क्लास है उसमें हमने मौलिक अधिकारों को जो एक फंडामेंटली तरी, फंडामेंटल तरीके से शुरुआत की उसकी, और आगे आने वाली क्लासेस में मैं आश्वस्त करती हूँ कि मैं बहुत ही बेहतर तरीके से एक एक आर्टिकल को आपको समझाने का प्रयास करूंगी। बस आप लोगों को क्या करना है, मेरे साथ बने रहना है। मेरी वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लग रही है दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें, ठीक है, जिससे जो दूर दराज गांव में जो रहने वाले बच्चे हैं यदि उनको बेहतरीन सामग्री नहीं मिल पा रही है, वो अगर इस वीडियो से कुछ भी फायदा उठा सके तो उनका भला हो पाए, ठीक है। तो आप लोगों को ये करना है। इसके साथ ही summit to transform your CSE preparation होने वाली है दोस्तों, ये 20 और 21 फरवरी को होगी। इसमें रजिस्टर करें, भागीदारी करें। मेरा रेफरल कोड यूज करना ना भूलें, ललिता वाई टी। यहाँ बहुत जो स्पीकर्स आएंगे अपने अपने क्षेत्र के जो काबिल लोग हैं आप लोगों से इंटरेक्ट करेंगे, तो इस समिट में पार्टिसिपेशन करना है आप लोगों को। साथ ही दोस्तों यदि आप प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, आपको मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद है, आप मेरे मार्गदर्शन में अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो ललिता वाई टी कोड का यूज करें सब्सक्रिप्शन लेने से पहले। और दोस्तों Unacademy underscore Lalita underscore Kumari टेलीग्राम चैनल पे मुझे फॉलो करें, वहाँ मेरी हर क्लास की लिंक आपको मिलेगी, हर क्लास के जो पीडीएफ फॉर्म में जो नोट्स हैं वो आपको अवेलेबल हो जाएंगे वहां से। और आपको कोई भी डाउट है दोस्तों तो आप मुझे बताइए, आप लोगों को कुछ चीज़ें समझ नहीं आ रही हैं तो बताइए। और यदि आप लोगों को मेरी कक्षा पसंद आ रही है, मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आ रहा है, तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। इससे उत्साह बढ़ता है, इससे और मेहनत करने की जो एक लगन है वो पैदा होती है। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ, अगली क्लास में हम मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय।